नमस्कार सतिंदी.com में आपका स्वागत है एक नज़र अब तक की सुर्खियों पर बीजेपी संसदिय दल का नेता चुने जाने के बाद NDA संसदिय दल का नेता चुने गए नरेंद्र मोदी शिरोमणी अकाली दल के नेता प्रकास सिंग बादल ने रखा मोदी के नाम का प्रस्ताव जिसका नीतिश कुमार रामिला स्पासवान और बाकी पार्टियों के नेताओं ने किया समर्थन मोदी के NDA के नेता चुने जाने के बाद बोले अमेशा कहा देश की गरीब से गरीब जनता ने भी नरेंद्र मोदी के नेतरित्तु में अपना भरोसा जताया है उन्होंने कहा कि हमको 17 राज्यों में 50 फीसदी से जादा वोट मिले है जिसका मतलब है कि हमको देश के हर कोने से आशीरवाद मिला है वस्टे मंगाल के मुख्यमंतरी ममता बनर जी ने लोग सबाद चुनाव में पार्टी की कम सीटे आने के बाद की मुख्यमंतरी पद से इस्तीफा देने की पेशकस कहा मैं अब नहीं रहना चाती हूँ राजी के मुख्यमंतरी साथ ही उन्होंने अपने खिलाफ केंद्रिय शक्तियों के काम करने का आरोप भी लगाया कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में राहुल गांधी ने की इस्तीफे की पेशकस कमेटी ने एक सवर में इस्तीफा सुईकार करने से क्या इंकार पार्टी मीडिया प्रभारी सुर्जेवाला ने प्रेस कॉनफरेंस कर दी जानकारी सबरों के मताबिक कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठेक में बोले राहूल गांदी कहा मैं कॉंग्रेस अध्यक्ष पद पर काम नहीं करना चाहता पार्टी के लिए करता रहूंगा काम उडिशा के वर्तमान मुख्यमंत्री नवीन पटनाई एक बार फिर लेंगे मुख्यमंत्री पद की शबत विदानसवा में वीजु जनता दलने 147 में से हासल की थी 112 सीटे 29 मही को शबत लेकर लगातार पांचमी बार बनाएंगे सरकार सूरत के तक्षिला कॉंप्लेक्स में शुक्रवार को लगी आग में 20 चात्रों की मौत वहर कानूनी तरीके से चल रहा था कोचिंग सेंटर खबर के मुताबिक आग उस फ्लोर पर लगी है जो अवैद रूप से बनाया गया था इस पूरे मामले में अब तक 3 लोगों के खिलाफ F.I.R. दर्ज हो चुकी है कल प्रदार मंद्री मोधी गुजराच जाकर माहीरा बेन का आशिरवाद लेंगे तो इसके अगले दिन वारानिसी जाकर जंता को जीत के लिए शुक्रिया भी कहेंगे वारानिसी से मोधी 4.5 लाग से विजादा वोटों से जीते है चुनाव नतीजों के एक दिन बाद 24 माई को रिलीज हुई फिल्म पी-म नरेंद्र मोधी ने पहले दिन कमाए 5 करोड रुपए मोवी रिलीज जेट को लेकर रही थी काफी विवादों में चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव के नतीजे आने तक रिलीज जेट पर लगा दिया था प्रतिबंद विशुकप में भारत और न्यूजिलेंड के बीच चल रहे अभ्यास मैच में भारत का खराब प्रदशन 49.2 ओवर में 189 रनों पर ओल आउट हुई भारतिय टीम जड़ेजाने अर्द सर्था जड़कर बचा इलाज भारत ने टॉस जीट कर पहले बल्लेवाजी करने का किया था फैसला विशुकप के अभ्यास मैच में आज दक्षिन अफ्रीका ने स्री लंका को दी 87 रनों से करा दी शिकस टॉस हार कर पहले बल्लेवाजी करने उतरी अफ्रीका की टीम ने स्री लंका को दिया 338 रनों का टार्गेट जिसका पीछा करते हुए स्री लंका बना पाई केवल 211 रन विशुकप के अभ्यास मैच में देखने को मिला अलग नजारा मेजबान इंग्लेंड और उस्टिलिया के बीच खेले जा रहे मैच में फिल्लिंग करते देखे पूर्व इंग्लेंड के दिगच बने वाज पॉल कॉलिंग वूडय दरहसल इंग्लेंड के तेज गेंदवाज मार्क वूड के बीच मैच में चोटिल हो जाने के बाद सब्सित्यूट के तौर पर फिल्लिंग करने आयते पूर्व कप्तान पॉल कॉलिंग वूड़ अब तक की खाबरों में बच इतना ही बाकिकी खाबरों के लिए बने रहे है सतिंदी.com के साथ